हेलो दोस्तों स्वागत थे आपका आपके अपनी यूटुब चैनल जन्री टू सक्सेज में आज हम बुद्धिजम एंज जैनिजम इन इंडिया के पार्ट टू को डिसकस करेंगे यानि कि भारत में बुद्धत और जैन्दार्म के भागदों को डिसकस करने वाले हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजे और वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक और सेयर जरूर कर दीजेगा तो आप हम लोग वीडियो को स्टार्ट क का मतलब क्या होता है बिनर कहां से लिया गया जैन को जिन सब्से लिया गया उसका मतलब बिनर यानि की विजेता कि इसके दोरा फाउंडेट किया गया कि तो यह फाउंडेट बाई रिशबनात इसमें जैन धर में यह कहा जाता है कि 24 तिर्थांकर थे कितने 24 तिर्थांकर अब आपके दिमार्ग में ये बाते आती होंगी कि तिर्थांकर क्या होता है तो तिर्थांकर का मतलब होता है एडवाइजर मतलब सलाकार जो आपको रास्ता दिखा है जो किसी भी व्यक्तिको दूसरे व्यक्तिको सला दिखा है उसे हम लोग एडवाइजर यानि की तिर्था क्या है बुल दूसरे तिर्थांकर 24 मैंसे सिर्फ सुरुवात के तीन और लास्ट के दो तिर्थांकर इंपॉर्टेंट हैं और वो पूछे भी जाते हैं तो पहले आपके हो गया रिशब्दियो इनका एंबलम इनका चेन क्या हो गया बुल सेकेंड तिर्थांकर आपके जीतन इनका चेन क्या है इस नेक है साफ है 24 वयार लास्ट हम बात करें तो वर्दमान महावीर थे कौन थे महावीर थे इनका एंबलम इनका चेन क्या था लायन अब हम जैनिजम के बारे में पढ़ेंगे महावीर स्वामी के बारे में पढ़ेंगे जो कि इसके फाउंडर रियल फ कुंडगराम के इस डिस्ट्रिक में मुझप्रपुर में, बिहार में। इनके पिता का नाम सिधार्थ जो की ज्यानतरिका रिपप्लिक के राजा थे। मदर का नाम तृषला जो की लिचचवी प्रिंसेस। लिक्षवी की राजकुमारी थी, वाइफ का नाम यसोधा और इनकी पुत्री का नाम अंजोय या फिर प्रियदर सेना, इनके दमाद का नाम जमाली, इन्होंने अपने परिवार को 30 साल के उमर में त्याग दिया, जब इनके माता पिता की डेथ हो जाती है, मृत्यू हो जाती, 12 साल इन्होंने मेडियेशन किया ध्यान लगाया और इन्हें जो है ग्यान का प्राप्ती हुआ ग्यान की प्राप्ती हुई और उसे कैवल्य नाम दिया गया क्या नाम दिया गया कैवल्य किस पेड के नीचे दिया इन्होंने जो है मेडियेशन किया था शाल का पेड़ होता है साल ट्री उसके नीचे जो है इनोंने मेडियेशन किया और किस नदी की किनारे तो त्रिजुपाल का रीवर एक थी वहां पर जो है इनोंने ध्यान लगाया उस त्रिजुपाल का रीवर के किनारे एक पेड़ था साल का पेड़ उसके नीचे इनोंने ध 12 साल में ग्यान की प्राप्ति हुई कैवल नाम दिया गया क्या दिया गया उस ग्यान को कैवल मतलब कैवल की प्राप्ति इन्हें हुई इन्होंने जो पार्सो नाथ थे जो 23 वे हमारे तिर्थांकर थे जैन धर्म के कौन है वो पार्सो नाथ जी है तो जो पार्सो नाथ थे उन्होंने चार धर्म के बारे में बताया था सत्य, अहिंसा, ऐस्तय, और कौन सा, अपरीग्रह ये 4 चीजे बताई थी उन्होंने इन्होंने क्या किया एक पांच वाँवा और उसमें एड्ड कर दिया या या य। अधर नेमस क्या है है इनको उसके बाद नीर ग्रंथ के नाम से केलिविन के नाम से जाना जाता है इने और नाथ पुत्त के नाम से जाना जाता है जैन धर्म के तीन रत्म या हम कहें तीन जुवेल्स इने में क्या बता है उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं तुरुर्य रत्म के बारे में समयक ज्यान, राइट एक्षन, समयक आचरण, यानि कि आप समयक विस्वास रखो, यानि कि सच्चाई में विस्वास रखो, ना कि बुराई में विस्वास रखो, राइट नौलेज, समयक ज्यान, यानि कि अच्छी चीजों का नालिज गिरहण करें, राइट एक्षन, अच् वड़ा या फिर इनके कायते हैं अनेकतावाद महावीर के द्वारा बताया गया किसके द्वारा इस अनेकतावाद या यह पुछता है आपका इस्ताद वड़ा इसको बोलते हैं या इस्ताद वड़ा जैसा लिखा रहा है आप जैसा पढ़ सकते हैं आप जैसा भी या अनेकत क्या बुलते है निर्वान कहा पर किया इननोंने पावापुरी में इन इयर 478 BC 468 BC में जमाली इनके जो इनके सनिल्ला थे इनके जो पुत्री थी उनके husband थे सनिल्ला के दमाज जो ते जमाली वह फर्स्ट कैजर यानिकि इनकी क्या बिक्षुड़ी बनी अच्छा में पिपहिल्स इनके जो मुख्ये इनके सिस्स्री माने जाते हैं ग्यारा और उस ग्यारा को जो ग्यारा का सम्हों हुथा जाता था गांधर अच्छा जब महावीर का डेथ हो जाता है तो सुधर्मन वो जो है जैन यूनियन के जो जैन संग रहता है उसके क्या बन जाते हैं चेर्मेन बन जाते हैं अधच्य बन जाते हैं जैन सेक्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे जैन वर्ग का क्या है दो सेक्स दो वर्ग थे जैन के दिग रही होती है जैन रिलीजन की प्रचार प्रसा तो नार्थ साइड में क्या होता है बहुत जादे फ्लड आ जाता है ड्रॉट आ जाता है और उस समय क्या होता है कि कुछ लोग जो है साउथ की साइड में प्रस्थान कर जाते हैं माईगिरेट कर जाते हैं तो हुआ क्या जब व लोग कुछ लोग यहां से migrate कर जाते हैं तो इसलिए इन्हें इन्हें दो वर्गों में विभाजित कर दिया गया दो वर्गों में बाटद दिया गया जैनिजम की दिगामब्रा और स्वेतामब्रा तो दिगामब्रा जो अपने आपको नेकड रखते थे यानि कि वस्तर नहीं जैन के जो लिट्रेचर है जानि कि जैनके जो शाहिधे है उसको हम लोग आगम बोलते हैं क्या बोलते हैं आगं में लिखा गया तो प्रकिरती और अर्ध मघधी यूंकि कहां हुआ पार्टली पुत्र में हुआ चेयर्मेन कौन थे तो चेयर्मेन इस्थुला बाहु जी थे आउटकम क्या हुआ कि जो बारा अंगाज होते थे उसका जो है compilation शुरू किया गया फिर second council में क्या हुआ ये पांसो बाराइडी में जो है आया दूसरी council पांसो बाराइडी में हुआ और ये किस इस्थान पर हुआ तो बललवी जो कि गुजरात में है वहां पर हुआ और इसके चेयर्मेन कौन थे तो इसके चेयर्मेन थे देवरिधी मनी outcome इसका क्या हुआ कि जो jain literature था वो क्या हुआ finally compiled यानि पूरी तरीके से compiled कर दिया गया पूरी तरीके से जो है इसका compilation कर दिया गया कुछ questions जिनको मैंने एक point के form में include कर दिया है most important इनसे कई बार question पूछे गया थे इसलिए मैंने इनको last में include कर दिया गया है तो जो famous jain center है South India में वह कहां पर situated है तो वह है स्रवन बेलो गोवा बेलो गोला यह पूछा हुआ है इसलिए मैंने इसको include कर रखा है सारे questions पूछे गये हैं जो famous jain center है South India में को कहां पर है स्रवन कहां पर है स्रवन याद रखिए आगे का अपने आप अब लोग लोग याद रखने की जुरूवत नहीं है यह इतना ही याद होगा मैं जानता हूं स्रवन याद रखिए बस जेयन लीटरेचर को क्या क meditation को क्या जाता है अग्स कर जाता है लास्ट रूलर आफ इंडिया इंडिया इट आदॉट्ट जैने लास्ट टेज यह निकी जो अंतिम सासक भारत का जिसने जैनिया को kita अपनाया वह कौन था चंद्रगुपत को था कौन था चंद्रगुप में छॉबिस तिर्थांकर हुआ करते थे तिरथांकर का मतलब Gen kita in Mark दिखा थे कहें क्ए प परदर्सक होते थे तो जो पहले थे और हो रिसब्देवह आए थे उसका उसके बाद 23 चौत में तो 24 को जो आपके क्लास्ट थे जहिनिजम क्योंकि उन्होंने बस पच्वाँ एड किया था नोए इसी लिए महाबीर स्वामी को क्या कहा जाता है और रियल फाउंडर किसको कहा जाता है रिसब्द्यों को ये कोश्टन का तो यह जैनिजम से असोसियेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे मैंने भी बात के न तो महावीर जो है शत्रीय वंस में उत्पन हुए थे、 पैदा हुए थे तो किस नेम से तो ये ग्यात्रिका रिपब्लिक के राजा हुए करते थे इन से फादर तो ग्यात्रिका रिपब्लिक हो गया तीर्थंकर ऐसे इसमें च今天 कर दो देश वाले л स्वमी का knowledge का कि किससे में लिखा हुआ है तो महावीर्ड स्वमी जो गेंड महावीर्ड स्वमी ने knowlege धी लिखा करहा है कब सुत्र में लिखा गया है Хотя appearances जैन धरम में ऐसा कौन सा परवत है जिसे पवित्र माना जाता है तो वो चंदरगिरी माउंटेन है कौन सा है चंदरगिरी माउंटेन दलू रूलर डिसेंडेंट्स एंड कुरेस्ड जैनिज्म ऐसा कौन सा जो सासक का रेटेड है संबन दीत तो जैनीजम से फ्रॉम जैनीजम से ठिक इसी के साथ वीडियो समाप्त होती है अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और हाँ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी जोइन कर सकते हैं लिंक आपको वीडियो को डिस्क्र सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा